Hello dear students, welcome back to our YouTube channel Defacto classes. Dear students, आज हम बात करने जा रहे हैं CET के एग्जाम की जो 6 नवंबर 2022 यानी कि आज ही के दिन हुआ है। Evening shift ए फोर मेरे पास इसका सेट है भी। तो जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, आज हम मैथ के क्वेश्चन सोल्व करेंगे। जो थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन था इसका वो है इफ वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर सो टेन का स्क्वायर इक्वल टू क्या हो, थ्री एटी फाइव। तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है अभी। अब हमें ये तो दे रखा है स्क्वायर, तो अब ध्यान से देखिए, दो का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर सो ऑन ये ट्वेंटी के स्क्वायर तक है। इसकी वैल्यू पूछी गई है। अभी जो टू का स्क्वायर है उसको एज इट इज लिखो। इसको मैं लिख सकता हूँ टू का स्क्वायर इंटू टू का स्क्वायर, क्योंकि फोर को लिखोगे टू इंटू टू दोनों पावर है। सिक्स को मैं टू इंटू थ्री लिख सकता हूँ, तो टू का भी स्क्वायर हो गया, थ्री का भी स्क्वायर हो गया। सो ऑन इसको मैं लिख सकता हूँ टू इंटू टेन, यानी कि टू का भी स्क्वायर हो गया और टेन का भी स्क्वायर हो गया। तो इन सभी में से आप टू का स्क्वायर कॉमन लो लो। अब टू का स्क्वायर कॉमन लोगे तो यहाँ से बचा वन, यानी कि वन का स्क्वायर लिख सकते हो। यहाँ से क्या बचा, टू का स्क्वायर, यहाँ से थ्री का स्क्वायर, सो ऑन लास्ट में क्या बचा, टेन का स्क्वायर। अब इसकी वैल्यू आपको दे ही रखी है थ्री एटी फाइव, यानी कि दो का स्क्वायर होता है चार, इंटू में ये कितना हो गया थ्री एटी फाइव। इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू आएगी वन फाइव फोर जीरो, जैसा कि आप देख पा रहे हैं second option is the correct answer. तो ये था भी आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू आप देख पा रहे हैं, the sum of all the proper fraction whose denominator are less than और इक्वल टू जीरो। इसका आंसर रहेगा टू फोर फाइव जीरो, यानी कि इसको मैं नॉर्मली बता देता हूँ, जैसे वन जिसका जो डेनोमिनेटर है वो सौ या सौ से छोटा हो, एक तो ये होगी। अब हो सकता है कि एक वन बाई टू हो, ठीक है ना, वन और वन बाई टू। फिर हो सकता है कि एक वन बाई थ्री हो, एक टू बाई थ्री हो, इस तरीके से, यानी कि ये एक डिनोमिनेटर वाली, दो वाली, ये तीन वाली। फिर ये चार वाली फ्रैक्शन आएंगी, एक बटे चार, दो बटे चार और तीन बटे चार, और इस तरीके से चार बटे चार तो इसमें हम नहीं लिखेंगे। तो इस तरीके से फ्रैक्शंस आते रहेंगे। जब आप इनका सम करोगे तो टू फोर थ्री फाइव आएगा। इसका एक पर्टिकुलर रूल है जो आपको समझना पड़ेगा। इसका आंसर है जो वो मैंने डायरेक्ट लिख दिया है, ये इलेवेंथ क्लास में जो सीक्वेंस एंड सीरीज चैप्टर आता है उससे रिलेटेड है भी, ठीक है ना। तो अब हम अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला है, जैसा कि आप देख पा रहे हो question number thirty three, the two number nearest to ten thousand which are exactly divisible by is two three four five six seven और इस तरीके से। अब ये अगर बिल्कुल भी आपको समझ में नहीं आ रहा अभी एक्चुअल में है क्या, तो आप डायरेक्टली भी कर सकते हो, क्योंकि आपको तीन से डिविजिबिलिटी का रूल याद होना चाहिए, यानी कि सम ऑफ ऑल डिजिट्स, यानी कि अगर किसी नंबर के ऑल डिजिट्स का आप सम करें तो वो तीन से डिविजिबल हो, तो वो नंबर भी किससे डिविजिबल होगा, तीन से डिविजिबल होगा। तो यहाँ से देखिए, अब देखो जब हम मान लिया पहले ऑप्शन में सिक्स सिक्स और नाइन, इनका सम करोगे तो ये थ्री से डिविजिबल है, एट और वन ये भी थ्री से डिविजिबल है। अब जो बाकी वाले ऑप्शन है वो रिजेक्ट हो रहे हैं अभी। देखो टू और थ्री फाइव और नाइन फोर्टीन हो गया, फोर्टीन सम है इसका, तो ये थ्री से तो डिविजिबल है ही नहीं। सिक्स और वन सेवन हो गया, ये भी थ्री से डिविजिबल नहीं है। फोर और थ्री सेवन और वन एट, ये भी थ्री से डिविजिबल नहीं है। यानी कि ये जो तीन ऑप्शन है ना, ये तो वैसे ही रिजेक्ट हो रहे हैं क्योंकि ये थ्री से डिविजिबल ही नहीं है। तो हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है, यानी कि फर्स्ट हो गया, बस सिंपल सा था इसके अंदर।
उसके बाद है question number thirty four, A square plus B square plus C square so on, इस तरीके से ये जीरो के इक्वल दे रखा है। A square B square C square minus A B minus B C minus C A equal to zero. तो यहाँ से आप लिखोगे A square plus B square plus C square, या फिर आप इस तरीके से लिख सकते हो, या मैं चलो लिख लेता हूँ A B plus B C plus C A, दोनों को दोनों साइड दो से मल्टीप्लाई कर दो, two A square two B square और two C square equal to हो गया two A B two B C two C A, ठीक है ना। वैसे आप इसको यानी कि ऑप्शन की हेल्प से भी लगा सकते हैं, क्योंकि ऐसा तभी पॉसिबल होता है जब तीनों की वैल्यू ट्रिपल वन हो। ये ए की वैल्यू वन पुट करो, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू, अगर वन वन पुट करोगे one plus one plus one यानी कि थ्री हो गया, three minus one minus one minus one, three minus one three zero, यानी कि आप ऑप्शन से भी जा सकते हो। लेकिन अगर आपको देखना है कैसे आया तो वो देखो, अब ये जो ए स्क्वायर है इसको मैंने लिखा A square plus A square, और बी से टू बी स्क्वायर है तो उसको लिख लिया B square plus B square, C square है तो इसको C square plus C square, ये दो दो है ना, इधर ले आए सभी को, तो ये two A B two B C two C A equal to क्या बचा, वही जीरो बच गया। अब देखो ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और माइनस टू ए बी, ये किसके इक्वल होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर के। उसके बाद ठीक है ना, अब हम कह रहे हैं बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर और माइनस टू बी सी, ये इक्वल होता है बी माइनस सी के होल स्क्वायर के, ठीक है ना। उसके बाद ए का स्क्वायर प्लस सी का square minus two A C, इसको हम लिख सकते हैं ए माइनस सी का whole square equal to zero. अब ये तीनों पॉजिटिव नंबर है, क्योंकि किसी का भी स्क्वायर करोगे वो भी पॉजिटिव आएगा, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव। ये तीन पॉजिटिव नंबर का सम जीरो कब होता है, जब वो तीनों जीरो हो गए, तो इसकी भी वैल्यू जीरो, इसकी भी वैल्यू जीरो, इसकी वैल्यू जीरो। इसको जीरो के इक्वल पुट करोगे, किस नंबर का स्क्वायर जीरो होता है, जीरो का, तो इसका मीनिंग क्या है, ए माइनस बी जीरो है, तो ए की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से इस तरीके से ए की वैल्यू है जो वो बी के इक्वल आ गई भी, ठीक है ना। अब यहाँ से देखो ये B minus C equal to zero, तो यानी कि बी इक्वल टू क्या आ गया, सी आ गया। ऐसे ही A minus C equal to zero, तो ए की वैल्यू क्या आ गई, सी के इक्वल, तो ए बी के इक्वल और बी सी के इक्वल और ए सी के इक्वल, तो this means तीनों इक्वल हैं। तो अब देखो किस रेशो में इक्वल हैं, तो ट्रिपल वन, तो इस तरीके से आप इसको सोल्व करोगे। तो अब हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं, थोड़ा सा आगे इसको पेज को हम पलट लेते हैं अभी। तो नेक्स्ट पेज आ गया आपके सामने, जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है जो फिफ्टीन मैन, पंद्रह आदमी हैं, उसके बाद एटीन वोमेन हैं और बारह है जो वो बॉयज़ हैं, और बाय बॉयज़ है जो वो working together earn two thousand seventy in a day, ये एक दिन की कमाई है इन सभी की। If the daily wage of the man and woman and a boy are in the ratio four ratio three, देखो मैन वोमेन और बॉय, इनकी जो एक दिन की अर्निंग है ना उसका रेशो है ये, ठीक है ना। तो हम मान लेते हैं कि जो मैन की एक दिन की अर्निंग है यानी कि वन डे की अर्निंग, जो एक डे की अर्निंग है वो क्या है, फोर एक्स है, इसकी थ्री एक्स और इसकी टू एक्स है। एक आदमी की एक दिन की अर्निंग फोर एक्स है तो पंद्रह आदमी की कितनी होगी, साठ एक्स, पंद्रह गुणा चार, अठारह गुणा तीन यानी कि चौवन एक्स, बारह गुणा दो चौबीस एक्स। तो ये इन सभी बंदों की ना अर्निंग आ गई, ठीक है ना, टुगेदर एक दिन की। और एक दिन की इनकी अर्निंग कितनी है, टू जीरो सेवन जीरो। तो इनको ऐड करो, सिक्स फाइव इलेवन और टू थर्टीन एक सौ तीस हो गया, और चार और चार आठ यानी कि one three eight x equal to two seven zero, इस तरीके से। तो एक्स की वैल्यू आएगी टू जीरो सेवन जीरो बाय में वन थर्टी एट। अब ये वन थर्टी एट पे कटेगा अभी पक्का, ठीक है ना। जैसे अगर वन थर्टी एट पे नहीं काटना ना तो टू पे काट लो, टू सिक्स जा वन एट टू नाइन जा टू टेन जा और थर्टी फाइव। अब पाँच और तीन आठ और एक नौ, ये कट रहा है तीन पे तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तीन तीन नौ, एक तीन, तीन चौके बारह, तीन पंजे पंद्रह, ठीक है ना। अब तेईस पे सीधा ही काटना पड़ेगा, ट्वेंटी थ्री वन जा ट्वेंटी थ्री, सेवन और फोर इलेवन, फाइव, तो ये आ गया पाँच पे, तो पंद्रह रुपये आ गई भी एक्स की वैल्यू। एक्स क्या आ गया पंद्रह, एक्स की वैल्यू पंद्रह रखो तो ये साठ, पंद्रह गुणा तीन पैंतालीस, पंद्रह गुणा तीन तीस, तो ये एक आदमी के एक दिन के साठ रुपये हैं, वुमेन के पैंतालीस है और बॉय के तीस है। ये बोल रहा है एक आदमी के, तो एक आदमी के साठ प्लस दो औरत के, दो वुमेन के पैंतालीस गुणा दो नब्बे प्लस तीन बॉयज के तीस गुणा तीन यानी कि ये भी नब्बे, नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी प्लस साठ हो गया दो सौ चालीस, वही मैंने लगा रखा है दो सौ चालीस ऑप्शन। उसके बाद the positive square root of this number. अब देखो कैलकुलेटर से जब आप कैलकुलेट करोगे ना तो इसका पूरे का स्क्वायर रूट पूछा गया, ये जो अंदर जो भी लिखा गया है इसके अंदर जो भी है जीरो पॉइंट सेवन फाइव, जब आप इसको कैलकुलेट करते हो तो वो फोर के आसपास का आंसर आता है, और जब उसका रूट करोगे तो वो आएगा वन पॉइंट नाइन नाइन। ये तो आप कैलकुलेटर से कर सकते हो, इसमें कोई ट्रिक नहीं है, कुछ नहीं है, बस आपको अगर कैलकुलेशन स्पीड अच्छी है तो आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आएगा भी टू। अब अगला है thirty seven, if an number x is ten percent less than another number y and y is ten percent more than one twenty five. अब दो नंबर एक एक्स एक वाई, वाई है जो दस परसेंट ज़्यादा है एक सौ पच्चीस से, यानी कि एक सौ पच्चीस का से दस परसेंट ज़्यादा तो इसका एक सौ दस परसेंट हो गया। ये पच्चीस पंजा एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, दो दूनी चार और दो पे हो गए पचपन, ठीक है ना, ये हो गया यानी कि fifty five into five, five five जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और to twenty seven by two, ये नंबर आ गया। अब बोल रहा है एक्स इससे टेन परसेंट कम है, यानी कि एक्स की वैल्यू है two seventy five by two, इससे टेन परसेंट कम, यानी कि ये तो अपने आप में सौ परसेंट है ही, इसका नब्बे परसेंट निकाल दो भाई, एक जीरो से एक जीरो। अब एक्स की वैल्यू पूछी गई है तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, इनकी मल्टीप्लाई कर लो, और टेन से चलो काटे लेते हैं, फाइव टू जा, फाइव फाइव जा, टू फाइव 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 जा, तो पचपन गुणा नौ, अभी किया नौ गुणा पाँच पैंतालीस, चार उनचास और ये दो दूनी चार, फोर वन जा फोर, फोर वन फोर टू जा एट, वन फाइव, फोर थ्री जा ट्वेल्व और ये हो जाएगा पॉइंट सेवन फाइव, तो यानी कि ए आंसर आ जाएगा इसका। अगला बड़ा आसान है थर्टी एट। थर्टी एट क्या कहता है, पाँच सौ सोलह रुपये हैं, तीन पर्सन के अंदर आपने डिवाइड करने हैं। A receive twenty five more than B, B receive twenty five less than C. तो अब ए बी सी तीन इंसान है, बंटवारा करना है, तो सी से पच्चीस परसेंट कम मिलते हैं, मान लेते हैं सी को एक्स मिले, इससे इसको पच्चीस परसेंट कम मिले बी को, तो यानी कि एक्स का पचासी सॉरी पचहत्तर परसेंट मिला इसको, एक्स का पचहत्तर परसेंट, तो ट्वेंटी फाइव थ्री जा ट्वेंटी फाइव फोर जा, तो बी को मिले तीन बटा चार एक्स और सी को मिले एक्स। अब बोल रहा है A receive twenty five percent more than B, यानी कि बी से ट्वेंटी फाइव परसेंट, बी के पास कितने थे three by four x, twenty five percent more का मीनिंग होता है एक सौ पच्चीस परसेंट, तो ट्वेंटी फाइव फाइव जा ट्वेंटी फोर फोर जा, तीन गुणा पाँच पंद्रह, चार गुणा चार सोलह, और ये एक्स यह हो गया थ्री बाई फोर एक्स और ये हो गया एक्स। रेशो निकालना है तो काटो, सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये मल्टीप्लाई सिक्सटीन करोगे हो गया फिफ्टीन, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, यहाँ एक है, एक को सोलह से मल्टीप्लाई करो। अब तीनों रेशो को ऐड कर दो, ऐड करोगे फिफ्टीन और ट्वेल्व ट्वेंटी सेवन और टेन थर्टी सेवन और सिक्स हो गया फोर्टी थ्री। टोटल हिस्से हुए हैं फोर्टी थ्री, कितने के, पाँच सौ सोलह के। सी को सोलह हिस्से मिले हैं फोर्टी थ्री में से, ठीक है ना। अब आप इसको सोल्व कर लो, फोर्टी थ्री वन जा फोर्टी थ्री, सेवन और वन एट और सिक्स तो टू पे, अब बारह गुना सोलह, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू, सेवन और ये हो गया वन नाइन्टी टू। तो ये आ गया आपका भी थर्ड ऑप्शन, ठीक है ना। तो ये है आपका करेक्ट ऑप्शन। अब आगे बढ़ते हैं थर्टी एट से, तो मैं थर्टी एट से आगे आ गया हूँ, अब थर्टी नाइन पे। थर्टी नाइन बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो इसको थोड़ा साइड हटा देते हैं। सिंपल कैसे है वो देखिए, टू फ्रेंड इन्वेस्टेड, अब देखो दो फ्रेंड है, एक ने क्या करा तीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर दिए, एक ने पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर दिए। मैं इन दोनों फ्रेंड के नाम ए बी मान लेता हूँ। तो इन्वेस्ट कर दिए तो इसका मीनिंग क्या होता है, जो इनकी इन्वेस्टमेंट का रेशो है वो आ गया थ्री रेशो फाइव, तो प्रॉफिट भी इसमें डिवाइड होना चाहिए, लेकिन कंडीशन अलग दे रखी है। वन हाफ, अब बोल रहे हैं they earned a profit of sixteen thousand, तो सोलह हज़ार रुपये का उसको प्रॉफिट हुआ। One half of the profit was divided equally between them, इसका आधा यानी कि आठ हज़ार रुपये को बराबर बराबर बांट लेते हैं, यानी कि चार हज़ार तो ए पे आ गए और चार हज़ार ही बी पे आ गए।
And other half was divided in the ratio of their capital, यानी कि जो अदर हाफ है ना, जो बाकी के आठ हज़ार रुपये बचे, उनको उनकी इनकम के हिसाब से डिवाइड किया जाता है। यानी कि पाँच और तीन टोटल आठ रेशो हो गया, एक रेशो की वैल्यू आ गई एक हज़ार, तो इसको कितने मिले, हज़ार गुणा तीन, इसको तीन हज़ार मिले, इसको मिले पाँच हज़ार, तो टोटल इसको कितने मिल गए नौ हज़ार और इसको कितने मिले सात हज़ार। तो दिस मीन्स फर्स्ट ऑप्शन। उसके बाद भी A takes eight hours to copy fifty page manuscript and B can copy the same manuscript in six hour. तो ए एक इंसान है, बी एक इंसान है, ए आठ घंटे लेता है, बी छः घंटे लेता है। रूल एट और फोर सिक्स का एलसीएम निकालोगे तो ट्वेंटी फोर, टोटल काम हो गया एट थ्री जा और सिक्स फोर जा, तो चार और तीन एक दिन का काम हो गया दोनों का सात, टोटल काम चौबीस है, तो चौबीस बटा सात दिन में वो पूरे कर देंगे। लेकिन ये बोल रहा है सौ पेज की स्क्रिप्ट, यानी कि डबल हो गया काम उनका, डबल हो गया तो दो से मल्टीप्लाई कर दो तो फोर्टी एट बाई सेवन, तो इसको डिवाइड करोगे सिक्स कंप्लीट, सिक्स बाई सेवन आ गया, इनके ऑप्शन नंबर आ गया ए बी, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन। उसके बाद बड़ा सिंपल सा है, an express train travel at an average speed of hundred kilometre per hour for three minutes after every seventy five kilometre. वो रुक जाती है हर एक तीन मिनट, तीन मिनट के लिए रुकती है हर एक सेवेंटी फाइव किलोमीटर पे। अब how long did he take to reach the destination of six hundred kilometre. अब पहले तो ये देखो सिक्स हंड्रेड किलोमीटर में सेवेंटी फाइव किलोमीटर के कितने ब्रेक आएंगे, ठीक है ना, तो सेवेंटी फाइव से डिवाइड कर दो तो ट्वेंटी फाइव थ्री जा और ट्वेंटी फाइव टू जा और फोर जा, तो ये आया आठ, यानी कि आठ ब्रेक आ गए भी उसके, ठीक है ना, आठ ब्रेक आ गए तो आठ गुणा तीन चौबीस मिनट तो वो रुकी गई, और छह सौ की डिस्टेंस है, सौ की स्पीड से ट्रैवल करनी है तो उसको छः घंटे तो ये लगे, किलोमीटर पर आवर में है ये, ये ध्यान रखना, तो टाइम भी घंटे में आएगा, और चौबीस मिनट ये, तो सीधी सी बात है छः घंटे चौबीस मिनट लग गए भी, ठीक है ना। और तो इस तरीके से अब एक चीज़ का और ध्यान रखना, जैसे या मान लिया जीरो पे चली, पहले सेवेंटी फाइव पे पहला ब्रेक आएगा, दूसरे सेवेंटी फाइव पे दूसरा ब्रेक, तीसरा ब्रेक, सो ऑन, ये लास्ट में, यानी कि टोटल छः ब्रेक होंगे इस, सॉरी आठ ब्रेक होंगे, इस वजह से उसको क्या लगा चौबीस मिनट लगे भाई। तो इस तरीके से आप इसको सोल्व करोगे। अब आते हैं नेक्स्ट पे, तो नेक्स्ट के लिए मैं पेज पलट लेता हूँ। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है, a merchant has 500 kg of sugar, part of which he sells at 8% profit and rest he sells 18% profit. अब देखो 500 केजी उसके पास शुगर है भी, बीमारी नहीं है, चीनी को बोलते हैं। मान लिया उसमें से एक्स केजी तो बेच दिए इसने आठ परसेंट के प्रॉफिट पर, आठ पर आठ परसेंट का प्रॉफिट का मीनिंग होता है एक सौ आठ बटे सौ, बाकी कितना बचा है, इनकी पाँच सौ में से एक्स घटा दे तो इतनी क्वांटिटी उसके पास बच गई है, बाकी को उसने अठारह परसेंट के प्रॉफिट पर बेच दिया, यानी कि एक सौ अठारह परसेंट पे। ओवरऑल उसको चाहिए चौदह परसेंट का प्रॉफिट, यानी कि पाँच सौ, ओवरऑल तो सारे पाँच सौ थे, पाँच सौ पे उसको एक सौ चौदह परसेंट का प्रॉफिट चाहिए। अब ये बताना है यानी एक्स की वैल्यू क्या होगी, यानी कि आठ परसेंट पे कितना हिस्सा बेचे, आठ परसेंट पे हमने एक्स वाला हिस्सा माना तो एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो इसको हम लिखेंगे, पॉइंट लगा देंगे इनकी one point zero eight x plus, अब इसकी यहाँ मल्टीप्लाई करोगे दो जीरो से दो जीरो, एक सौ अठारह गुणा पाँच करोगे, यानी कि अलग अलग डिवाइड इस तरीके से, सॉरी मल्टीप्लाई एक सौ अठारह बटे सौ, मैं लिख के दिखा देता हूँ आपको, माइनस एक सौ अठारह बटे सौ होता है एक पॉइंट अठारह गुणा एक्स इक्वल टू दो जीरो से दो जीरो, ये हो गया पाँच सौ सत्तर, ठीक है ना। अब देखो भाई दो जीरो से दो जीरो यहाँ भी होगी, तो अब उसके बाद है one point zero eight x में से one point one eight x घटाओगे, ये घटाओगे तो माइनस में बचेगा जीरो पॉइंट टेन एक्स या जीरो पॉइंट जो भी आप लिखना चाहो, क्योंकि दस और आठ अठारह होते हैं। अब ये इसकी मल्टीप्लाई करो एक सौ अठारह गुणा पाँच, तो पाँच सौ अठारह पंजे नब्बे हो गया पाँच सौ नब्बे इक्वल टू पाँच सौ सत्तर, उधर घटाओगे तो ये माइनस का zero point one zero x equal to हो गया माइनस का बीस, नेगेटिव से नेगेटिव कैंसिल। अब ये दस बटे सौ होता है ना, यानी कि वन बाई टेन, टेन को उधर मल्टीप्लाई करोगे एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बीस गुणा दस दो सौ, तो इसका आंसर आ जाएगा दो सौ। उसके बाद भी ये बोल रहा है कि फोर्टी थ्री क्वेश्चन है, three equal cubes are placed adjacently in row then the ratio of total surface area of the cuboid. अब ये बोल रहा है, देखो इस तरीके से समझना, मैं बोल रहा हूँ ये तीन क्यूब है, एक दूसरा क्यूब ऐसे है, ये थोड़ा सा बस वैसे ही फालतू में ड्राइंग, और एक तीसरा क्यूब ये है भी, ठीक है ना। तो हमने तीन क्यूब बना दिए, एक दूसरे को मिला के रख दिए। पहले तो मान लिया क्यूब की तीनों साइड क्या है, इसकी ए है, ए और ए, क्योंकि लेंथ ब्रेथ हाइट एक ही होती है। तो इसका एरिया हो गया सिक्स ए स्क्वायर, इसका सिक्स ए स्क्वायर, इसका सिक्स ए स्क्वायर, अलग अलग एरिया निकाला तो एटीन ए स्क्वायर हो गया, ये आपको पता होना चाहिए। इसका जो रेशो है, ठीक है ना, अब अलग अलग का कितना हो गया एटीन ए स्क्वायर। अगर इन तीनों को मैं मिला दूं तो देखो जो क्यूबॉइड बनेगा उसकी length A plus A plus A, length तो होगी थ्री ए, ब्रेथ होगी, अब देखो चौड़ाई तो वही रहेगी ए, और हाइट भी क्या रहेगी वही ए रहेगी, यानी कि हाइट भी क्या होगी ए। अब फॉर्मूला क्या होता है two into L B plus B H plus H L, अगर आपको पता हो तो। तो टू इंटू में एल गुणा बी, तीन गुणा three A into A, three A square, A into A, A square, और ए इंटू थ्री ए फिर three A square, three three six और one seven into two fourteen A square. अब रेशो देखो, then the ratio of total surface area of the cuboid, cuboid तो ये बना है ना, तो फोर्टीन ए स्क्वायर का रेशो निकालना है एटीन ए स्क्वायर से, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर, टू पे सेवन और नाइन, तो सेवन रेशो नाइन आ गया अभी। उसके बाद फोर्टी फाइव है, a man bought goods worth six thousand and sold half of them at a gain of ten percent. यानी छः हज़ार रुपये का कोई सामान खरीदा और आधे को यानी कि तीन हज़ार को, तीन हज़ार पे उसको दस परसेंट का प्रॉफिट हुआ।
At what percent gain must he sell the remainder so that a gain of 25% on the whole, यानी कि 25%। तो बाकी को 3000 को वो कितने परसेंट प्रॉफिट पर बेचे कि ओवरऑल उसको 25% का फायदा हो। तो देखो 100% यानी कि 100 प्लस एक्स बाई 100 मान लो उसको। ये ऐसा हम क्यों मानते हैं, क्योंकि 10% प्रॉफिट है, 100 तो अपने आप में कोई है ही, तो 110 पे बेचनी पड़ेगी, तो 100 तो अपने आप में है ही, मान लिया एक्स उसको ज़्यादा में बेचना है, तो ओवरऑल 6000 पे उसको प्रॉफिट चाहिए 25% का, यानी कि एक सौ पच्चीस बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो, अब यहाँ दो जीरो से दो जीरो, दो जीरो से दो जीरो, ग्यारह गुणा तीन तैतीस और ये डबल जीरो। अब देखो 100 के साथ गुणा करोगे तो 3000 और तीस एक्स ये हो गया, और 125, अ, की 6 के साथ यानी कि 600 और पच्चीस के डेढ़ सौ यानी कि साढ़े सात सौ और एक जीरो ये लग गई, तो ये तैंतीस और तीन हज़ार हो गया तिरसठ सौ। सिंपल लैंग्वेज में बोले तो thirty x equal to seven five double zero, तो thirty x equal to minus करोगे तो ये आ गया सेवन और फाइव ट्वेल्व यानी कि बारह सौ, एक जीरो से एक जीरो, तीन चौके बारह यानी कि चालीस आंसर आ गया अभी। तो फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट हमारा करेक्ट आंसर है। फोर्टी फाइव है, अब फोर्टी फाइव में क्या है, ट्वेंटी थाउजेंड अमाउंट्स है जो वो हो जाती है twenty two thousand two hundred sixty point five zero rupees in two years at compound interest. अब कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। प्रिंसिपल, ये अमाउंट का फॉर्मूला है, one plus rate by hundred की पावर में टाइम इक्वल टू होता है अमाउंट के, बस सिंपल आपने रख देना है। तो पी की वैल्यू कितनी है, बीस हज़ार, एक प्लस रेट आपने निकालनी है, टाइम दो साल है, अमाउंट है दो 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 छः जीरो पाँच जीरो, बटे में मैं पॉइंटों के नाम के ये लगा देता हूँ, एक जीरो से एक जीरो कट गया, तो one plus R by hundred का whole square equal to triple two six zero five by में टेन। अब ये बीस हज़ार आ गया डिवाइड में, तो बीस हज़ार को डिवाइड कर दो। अब फाइव टू जा टेन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू जीरो, फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू सिक्स, फाइव फाइव जा वन, फाइव टू जा ये हो गया। अब देखो one plus R by hundred का जो स्केयर है वो आ गया four four five two one by में टू इंटू टू फोर और पीछे है चार जीरो। तो इस साइड का जो स्केयर है ना ये कट के इधर अंडर रूट हो जाएगा, और ये जो four four five, two one है ना ये दो सौ ग्यारह का इसका जो अंडर रूट है टू वन वन होता है और इसका होता है टू हंड्रेड। तो इनकी one by R, one plus R by hundred equal to two one one by में टू हंड्रेड। तो आर बाई जो हंड्रेड की वैल्यू आई Y two one one by two hundred minus one, तो दो सौ माइनस के दो सौ ग्यारह में से तो हो गया ग्यारह बटे दो सौ equal to R by hundred, दो जीरो से दो जीरो, ग्यारह बटे दो यानी कि फाइव पॉइंट फाइव परसेंट आ गया अभी। तो इसका ऑप्शन आएगा सी। तो आप इसको इस तरीके से निकाल सकते हो। तो ये टोटल डियर स्टूडेंट्स फिफ्टीन सम है ये Evening Shift के मैथ्स के।
बड़े ईजी से थे, ठीक है ना। तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि आपको कितना समझ में आया है, और ये जो answer key आपको दी गई है वो हंड्रेड परसेंट श्योर है, कोई भी आंसर आपका चेंज नहीं होगा। अगर आप चैलेंज करते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, हो सकता है हमसे कोई मिस्टेक हो गई हो, लेकिन फिर भी ये क्या है, हंड्रेड परसेंट है, ये मान के चलें आप हंड्रेड परसेंट। वो कई बार लिखने में हो जाता है, लेकिन अगर फिर भी आपको लगता है सर नहीं ये ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए था, अब देखो तरीके अलग हो सकते हैं, आंसर अलग नहीं मिलेगा आपको। तो इस तरीके से आप ये कंप्लीट फिफ्टीन के फिफ्टीन क्वेश्चन लगा सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपने पूरी वीडियो देख ली है तो कमेंट बॉक्स में मुझे ये बताएं कि इस एग्ज़ाम के जो मैथ्स का जो लेवल है वो क्या था अभी, ठीक है ना। ये लेवल आपने ज़रूर बताना है, आपको मीडियम लगा, सिंपल लगा, बहुत ज़्यादा हार्ड था या ठीक ठाक था, या जैसा भी आपको लिखना है तो वो ज़रूर लिखें। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।